राम नीला मैदान में आयुजित लोक तंत्र बचाओ रैली में उपस्तित हमारे इंडिया अलाइंस के सभी हमारे नेतागन, कारिकर्टागन, पदादिकारीगन, दिल्ली, पज़्जाब, जिवार से आई हुए सभी हमारे अभिवावद, बुज़ुद, माताएं, बहनें और नौजवाद, युवास, साथी, आप सब का इस रही में हम स्वागत करते हैं, आप सब लोगों का भिन करते हैं, यह दिल्ली की भीड बता रही है, कि मोदी जी जिस तरह से आंधी के तरह आये थे, उसी तरह तुपान के तरह चले जाएंगी, पहला रहली हमें पट्टा में किया, दूसरा बॉंबे में किया, और तीसरा आग जो है, दिल्ली में हो रहा है, और मैं बताओ दू, देश के कोने कोने में, जहां भी हम लोग जा रहे हैं, वहां जंता का साथ आशिरवान को पिल रहा है, आज हम सब लोग एचुठ हुए है देश के लोटब, देश के संगरा में, देश के भाइचारा को बचाने पीति करेंए, जिस हिसासथ देश में, बांटने का काम किया जा रहा है, जूस लराई में आपका साथ बिले, आपका अरशिवाद मिले, और आपका प्यार मिले, जो लोग नौरा लगाते हैं, अपने पार चार सो पार उनका मूह है कुछ भी बोलेंगे लेकिन एक बाते हैं जनता ही मालिक है आप मालिक है और आपको अपय करना है कि देश के साशन में कौन बैठ रहेगा काम करेगा आज यहां डिली की जनता से पूछना चाहते हैं पूटलर लगा रहे हैं र्गेड शिक्स कररें एक जनतार में इसा लगहरा के पहले से ही सक फिह यहां सज क्छेंग के इन om तो सथा से बाहर करना है कि रहे कि अज हम सब लोग देख रहें कि देश में आगोशी तैमर्जंसी लागू हो चुकी है देश में सथा में जो लोग बैठे ताना शा रवया अपनाने का काम कर रहे हैं खमंटी हो गए हैं लोग और आज हम लोग किसी को गाली देनी नहीं आहें लेकि जो आंग से देख रहे हैं वह बताने आएं जो मैसूस कर नहीं जो बताने आएं शत्ता में लोग जो पढ़े हैं विपक्ष का धण बनता है कटन बनता है कि उनसे हम लोग सवाल करे आज मेरा मानना है कि देश में सबसे बड़ा अगर दुश्मन है तो बेवज़गारी है महिंगाई है गरीबी है आज यहाँ लोग है नौजवान है नौजवानों से पूछना चाहते बताओ कितने नौजवान यहाँ जो है मोदी जी नोकरी दिया हाथ उठाके बताईए कोई नहीं मिलेगा मोदी जी ने कोई नोकरी नहीं दी सब कुछ जो है प्रिवेटाइज कर दिया और हम लोगों ने ब्यार दे जब कॉंग्रेस लेफ्ट इंडिया अलाइस की सरकार थी सत्रा महीने में पांच लाक नोकरी हम लोगों न देने का काम किया आज किसान तबाह है यू आप परिशान है लेकिन किसानों से मोदी जी को मिलने का समय नहीं है मोदी जी मिलते तो प्रियंका चोपड़ा से मिलेंगे किसानों की समस्या कैसे हलोगी यह नहीं बताने किस लितरे संबंधी थे सब पर केस को कदमात रिया अभी भीहार चले जाहिए कई हमारे नेताओं पे छापे मारी चल रही है कई जगा प्रीटी का नेप चल रहा है आईटी का नेप चल रहा है लेकिन हम लोग घबनाने वाले लोग नहीं आज देश में जिस हिसाब से हेमन चुलेंजी को और अर्विन के जिवाल को गिरफ्तार के दे का काम इन बीजेपी के लोगों ने किया है तो उनको हम बता दे कि इनके घीदर बग्ती से हम लोग ड़ने वाले रही है हम लोग कांच राज आप लोग ने देखा होगा जब जब कंच को किसी से तकलीफ होती थी डर लगता था तब तब जेल में लोगों को बंद कर दिया जाता था लेकिन जेल जाने से यहां कोई डरने वाला नहीं है कितने लोगों को जेल भेजोगे लेकिन जब जंका जब जवाब द सब लोग चुनाओं के समय आप सब लोग बोल किजेगा बोट दीजेगा लोगों को भी वोट दिलाने का क्रम किजेगा बीजेपी जूट बोलने वाले लोग है यह यूडिया को भी चीनी बना रहेते हैं यह लोग गोबर को भी हल्वा दे करके परोश देते हैं यह लोग आख फोड़ करके चश्मा दे देंगे अब फिर बोलेंगे जिको हमने चश्मा दिया जूटी पाटी है इसलिए इन पर विश्वास मत देगा मोधी जी कहते हैं कि उनका गारेंटी मजबूत गारेंटी है गा इसलिए जब तक चुनाओं है तब तक ही मोधी जी की गारेंटी है बाकी कुछ नहीं दो करोर रोजगार का क्या हुआ पंदरा पुजरा लाक रुपे का क्या हुआ यह जवाब ने जेने वाले यह हमेशा जो है प्रोपगेंडा चलाने का काम करते हैं कि आज महामेहिम अज्वाइवादा आद्वारदि हम आप सब लोगों को पता उम्हाइब्क ता उत्व विश्वास नहीं है कि लोग नाब पुरिय कानूर को लागू करना चाहते है रेशसकह से को लागू करना चाहते है इसलिए जाला कुछ ना कहते हुए एक आखरा हम ज़रूर बताना चाहेंगे देश में International Labour Organization ने सर्वे किया है उसमें आखरे हैं कि आख देश में बेरोजगारों में से 83 फीसिदी युवा है परेल युवाओं में बेरोजगारी लगबग 65 फीसिदी है गामी चेतरों में सिर्फ सत्रा साड़े सत्रा फटिशद युवाओं के पास काम है यदि भारत की आत्मा गाउं में 89 फीसिदी युवा आज बेरोजगार है और मोदी जी इसके बारे में कोई काम ने किया आप यह करेंगे और जाते जाते बहुत सारे नेताओं को बोल ला है लेकिन यह अंत हम करेंगे एक गाने के साथ और आप लोगंडा का फिल्म का गारा सुना होगा तुम तो धोके बाज हो वादा करके भूल जाते हो रोज रोज मौधी जी तुम ऐसा करोगे रोज रोज मौधी जी तुम ऐसा करो कि जनत जो रूट गई तो हात मनोगे अरे तुम तो गोके बाज हो वादा करके भाग जाते हो गो बहुति ओ सब लोग बहुत धन्यावाद आप सब लोगों का अष्णमात दने और अम सभी लोगों Talk challenge की लिए और नडाई को लडएंगे और जीते हिए बहुत बहुत धन्यावाद केज़ाएंगा..